जो एनपी Consortia अपन ने डाला है वो कुछ हद तक मल्टीप्लाई हो चुका है और उसका इस्तेमाल आप अपने खेत के अंदर कर सकते हैं। अगर इस npk Consortia का इस्तेमाल अपन भूमि के अंदर करते हैं तो uriya, dap और potas की जो उपयोग क्षमता है, जो उपयोग कर रहे हैं, वो लगभग अपन 20% तक घटा सकते हैं। नमस्कार साथियों, आज अपन बात करेंगे क्या npk Consortia को मल्टीप्लाई करके अपन बार बार अपने खेतों में इस्तेमाल कर सकते हैं, या इसी के साथ जो npk Consortia वो क्या है और कौन कौन सी फसलों में इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके इस्तेमाल करने से किसानों को क्या क्या फ़ायदा देखने को मिलता है। तो साथियों, आप वीडियो अंत तक देखें। साथियों, जिस प्रकार से अपन आजकल अपने खेतों के अंदर लगातार अपने जो फर्टिलाइज़र है, रासायनिक फर्टिलाइज़र हैं, जिस प्रकार से uriya है, dap है, potas है, उसका इस्तेमाल अपन लगातार करते जा रहे हैं और धीरे धीरे उनकी जो मात्रा है वो भी बढ़ाते जा रहे हैं। जिस प्रकार से जब आज से तीन चार साल पहले की बात करें या थोड़ी टाइम और पहले की बात करें तो उस टाइम एक एकड़ में अपन एक बोरी ये uriya की डालते थे, थोड़ी मात्रा में dap का इस्तेमाल करते थे और potas का इस्तेमाल अपन करते भी नहीं थे। परंतु आज की अगर अपन बात करें तो उसी एक एकड़ में अपन तीन चार बोरी uriya की इस्तेमाल कर लेते हैं और उसी एक एकड़ में अपन एक बोरी dap की इस्तेमाल करते हैं, एक बोरी potas की इस्तेमाल करते हैं। और ये हर सीज़न में होता है, जिस प्रकार से रबी में अलग हो रहा है, खरीफ में अलग हो रहा है, इस प्रकार से अपना जो खर्चा है वो तो बढ़ता जा रहा है और उस ज़मीन के अंदर उत्पादन धीरे धीरे घटता जा रहा है, जिससे किसान का जो खर्चा वो बढ़ रहा है और जो बचत का जो रेशियो है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। तो इस प्रकार इन उर्वरकों का इस्तेमाल लगातार और अधिक मात्रा में करने से इनकी उपयोग दक्षता धीरे धीरे अपनी भूमि के लिए कम होती जा रही है। जिस प्रकार से मैं आपको थोड़ा सा बताऊं कि अपन जो dap इस्तेमाल करते हैं, अगर 100 किलो अपन ने खेत के अंदर dap इस्तेमाल की तो उसका सिर्फ 30 से 40 किलो dap ही फसल के काम में आ पाएगा, बाकी जो भी dap है वो भूमि में फिक्स हो जाएगा और पौधे उसको ग्रहण नहीं कर पाएंगे। उसी प्रकार से uriya का भी है, अगर uriya अपन 100 किलो इस्तेमाल करते हैं तो वो सिर्फ 20 से 30 किलो ही फसल के काम में आ पाता है, बाकी या तो जो लीचिंग होती है, वो वर्षा जल होता है उसके साथ जाकर भूमिगत जो जल हो उसमें मिल जाता है, या फिर भूमि है उसी के अंदर पड़ा वो नाइट्रोजन है वो सख्त होकर जो पौधे है उसको ग्रहण नहीं कर पाते हैं। इसी प्रकार से जो potas अपन इस्तेमाल करते हैं वो भी काफ़ी मात्रा में भूमि में फिक्स हो जाता है और पौधे उसको ग्रहण नहीं कर पाते। इन सभी समस्याओं का एक ही समाधान है, जैव उर्वरक bio fertilizer. जिस प्रकार से काफ़ी टाइम पहले से अपन देखते भी आ रहे हैं, सुनते भी आ रहे हैं और पढ़ते भी आ रहे हैं कि अपनी जो दलहनी फसलें होती हैं उनकी जड़ों के अंदर कुछ बैक्टीरिया होते हैं जिसको अपन राइजोबियम कहते हैं, वो जो कि गांठें बनाकर पौधों की जड़ों के साथ पौधों के लिए तो नाइट्रोजन उपलब्ध करवाते हैं और पौधों से वो भोजन ग्रहण करते हैं। तो इस प्रकार के जो बैक्टीरिया होते हैं उसको bio fertilizer अपन कह सकते हैं, जैव उर्वरक अपन उसको कह सकते हैं। जो भूमि के अंदर जो भी फिक्सेशन उर्वरक है, जो फिक्स उर्वरक है, उसको पौधों को वो उपलब्ध करवाते हैं। तो आजकल ये जो जीवाणु है, बैक्टीरिया है, वो बोतलों के अंदर आने लग गए हैं। जिस प्रकार से अपन देख रहे हैं जो दलहनी फसलें हैं उनके लिए राइजोबियम अलग से आता है, जो धान वाली फसलें हैं उनके लिए एजेटोबैक्टर आता है जो कि नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, मतलब जो भी नाइट्रोजन भूमि के अंदर है या वातावरण के अंदर है वो पौधों के लिए अवेलेबल फॉर्म में करवाते हैं। इसी के साथ फास्फोरस के लिए पी एस बी फास्फोरस गोलक बैक्टीरिया, फास्फोरस सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया जो कि मार्केट में देखने को मिलता है। इसी प्रकार से जो potas के लिए जो बैक्टीरिया आते हैं उनको अपन के एम बी बोलते हैं, मतलब potas मोबिलाइजिंग बैक्टीरिया, जो कि भूमि के अंदर जो भी potas पड़ा है उसको पौधों को अवेलेबल फॉर्म में उपलब्ध करवाते हैं। तो ये सारे जो बैक्टीरिया हैं, जैसे राइजोबियम हो गया, एजिटोबैक्टर हो गया, पीएसबी हो गया, केएमबी हो गया, ये सारे बैक्टीरिया आजकल एक ही बोतल में आने लग गए हैं, जिसको अपन npk Consortia का नाम देते हैं, जिसके अंदर जो तीनों बैक्टीरिया हैं वो सारे के सारे इसके अंदर संयुक्त रूप में मौजूद रहते हैं और एक दूसरे को हानि नहीं पहुंचाते। इस प्रकार से इसके बोतल के अंदर विद्यमान होते हैं। अगर इस npk Consortia का इस्तेमाल अपन भूमि के अंदर करते हैं तो यूरिया, dap और potas की जो उपयोग क्षमता है, जो उपयोग कर रहे हैं, वो लगभग अपन बीस परसेंट तक घटा सकते हैं। और अगर लगातार इसका इस्तेमाल अपन खेतों के अंदर करते हैं तो भूमि के अंदर बेनिफिशियल बैक्टीरिया की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, जिसके कारण एक समय दो तीन चार साल बाद ऐसा आएगा जब अपने को भूमि के अंदर रासायनिक जो उर्वरक है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और potas के लिए यूरिया, dap और potas, वो सारे उर्वरक अपने को इस्तेमाल करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अब बात करते हैं npk Consortia का इस्तेमाल कौन कौन सी फसलों में किया जा सकता है। npk Consortia का इस्तेमाल सभी प्रकार की फसलों में, चाहे वो अनाज वर्गीय हो या फिर सब्जी वर्गीय हो या फिर दलहनी फसलें हो या फिर तिलहनी फसलें हो, सभी प्रकार की फसलों में npk Consortia का इस्तेमाल अपन कर सकते हैं। अब बात करते हैं किसान साथी किन किन माध्यमों से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। किसान साथी इसका इस्तेमाल ड्रिप के माध्यम से भी कर सकते हैं। अगर ड्रिप के माध्यम से कर रहे हैं किसान साथी तो एक लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका इस्तेमाल आप बीजोपचार के माध्यम से भी कर सकते हैं। मतलब अगर बीजोपचार के माध्यम से कर रहे हैं तो दस एम एल प्रति किलोग्राम बीज के हिसाब से आप इसकी मात्रा लेकर अपने खेतों के अंदर या बीजों के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आप जड़ उपचार के माध्यम से भी कर सकते हैं। मतलब ढाई सौ एम एल NP Consortia को चार से पाँच लीटर जो पानी है उसके अंदर घोलना है आपको, और उसके बाद उसको जो भी अपनी सब्जी वाली फसलें, जिस प्रकार से जो पॉट ट्रांसप्लांट अपन करते हैं, जिस प्रकार से गोभी है या फिर मिर्च है, टमाटर है, इस प्रकार की जो पौध वाली फसलें उनका अपन रूट ट्रीटमेंट मतलब जड़ उपचार भी कर सकते हैं। उससे जो घोल बनाया है ढाई सौ एम एल NP Consortia और चार से पाँच लीटर पानी उसके अंदर दस से पंद्रह मिनट तक डुबोना है, उसके बाद अपन को ट्रांसप्लांट कर देना। इसी प्रकार से इसका इस्तेमाल अपन मृदा उपचार में भी कर सकते हैं। मृदा उपचार के लिए अपने को आधा लीटर मतलब 500 सौ एम एल NPK Consortia लेना है और 100 से 250 किलो वर्मी कंपोस्ट या गोबरी खाद में अपने को मिलाना है और उसके बाद एक एकड़ के अंदर इसका छिड़काव अपने को कर देना है। मतलब किसी प्रकार से npk Consortia को भूमि के अंदर आपको पहुंचाना है और जो भी बैक्टीरिया है वो भूमि के अंदर जाएंगे और भूमि में जो भी फिक्स हुआ फर्टिलाइजर है या फिर जो वातावरण में नाइट्रोजन है या भूमि के अंदर जो फिक्स हुआ dap है, वो सारा का सारा पौधों के लिए अवेलेबल फॉर्म में हो जाएगा। अब अपन बात करते हैं क्या npk Consortia को मल्टीप्लाई किया जा सकता है। तो किसान साथियों, npk Consortia को कुछ हद तक मल्टीप्लाई किया जा सकता है। इसको मल्टीप्लाई करने के लिए आपको एक ड्रम लेना है। अगर आपके पास 25 लीटर का ड्रम है तो ठीक है, वरना 50 लीटर का ड्रम भी ले सकते हैं। तो इसको मल्टीप्लाई करने के लिए आपको उस ड्रम को लगभग 80% तक पानी का भरना है और उसके अंदर दो या ढाई किलोग्राम गुड़ का जो घोल है वो उसके अंदर डाल देना है और उसके अंदर लगभग सौ से ढाई सौ एम एल अपन को npk Consortia उसके अंदर डाल देना है और सात से आठ दिन तक उसको किसी छायादार स्थान पर आपको रख देना है और प्रत्येक दिन उसको डंडे से अच्छी तरह हिलाना है। तो आप देखेंगे सात से आठ दिन बाद आपको उस जो गोल है उसके ऊपर जो परत है उसमें हरी जो जाग वाली काई आपको दिखाई देगी। तब आप समझ सकते हैं कि जो npk Consortia अपन ने डाला है वो कुछ हद तक मल्टीप्लाई हो चुका है और उसका इस्तेमाल आप अपने खेत के अंदर कर सकते हैं। धन्यवाद साथियों, अगर आपका कोई सुझाव है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।